सुबह सुबह जब हम नींद से उठते हैं तो बस एक कप कॉफ़ी या चाय की चुस्की लेने का जो मज़ा होता है उसका तो क्या ही कहना। अगर आप भारतीय हैं तो फिर कॉफ़ी और चाय सुबह उठकर पहली पसंद होना तो लाजमी है। भारतीयों के कॉफ़ी और चाय के इसी लगाव और पहली पसंद के कारण कॉफ़ी के कैफ़े और चाय के ठेले सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। धीरे धीरे कॉफ़ी की डिमांड भारत में काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही है और लोगों के अंदर जैसे जैसे कॉफ़ी के नए नए फ्लेवर्स और ब्रांड आ रहे हैं, उससे लोग इनकी तरफ काफ़ी ज़्यादा आकर्षित भी हो रहे हैं। आप चाहें अपने फ्रेंड्स के साथ हो या फिर अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने पहली डेट पर जा रहे हो तो सबसे पहले हम कॉफ़ी ही ऑर्डर करते हैं। ऐसे में कॉफ़ी का बिजनेस करना यानी कि कॉफ़ी शॉप या फिर कैफ़े खोलना भारत में काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। आपके लिए अगर रिपोर्ट की माने तो 2015 से लेकर 2019 के बीच तकरीबन 11% कॉफ़ी पीने वाले लोगों की तादाद भारत में सामान्य रूप से वृद्धि हुई है और धीरे-धीरे इसकी संख्या में बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में अगर आप भी कॉफ़ी का बिजनेस करना चाहते हैं तो हम आपको बताते हैं आप किस प्रकार अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं और एक अच्छा कॉफ़ी मैन बन सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपनी कॉफ़ी कैफ़े का ब्रांड नेम सोचना होगा। देखिए, इस प्रकार के बिजनेस में आपको एक ब्रांड नेम की ज़रूरत होती है जिससे लोगों को आपके और आपके नए बिजनेस के बारे में पता चलता है। आप कोई भी अच्छा सा अपनी कॉफ़ी शॉप पर या फिर कैफ़े के लिए एक नया नाम या फिर ब्रांड चुन सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ी मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी क्योंकि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा संख्या में कॉफ़ी शॉप और कैफ़े खुले हुए हैं और उनके अपने खुद के आधिकारिक ब्रांड नेम भी हैं। हमेशा अपनी कॉफ़ी शॉप या फिर कैफ़े का एक ऐसा ब्रांड नेम चुने जो मार्केट में दूसरी जगह कहीं पर भी उपयोग में नहीं लिया गया हो, ताकि लोगों को आपके नए बिजनेस के बारे में जानने में काफ़ी आसानी हो और जितना नया नाम होगा लोग आपकी कॉफ़ी शॉप की तरफ उतना ज़्यादा आकर्षित भी होंगे। अगर यही मायने में देखा जाए तो हम सात प्रकार से अपना कॉफ़ी का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप केवल कॉफ़ी की दुकान लगाकर ही अपना कॉफ़ी का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा भी आप कई प्रकार से अपने कॉफ़ी का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको मैं इसके बारे में और डिटेल में समझाता हूँ। अपना खुद का कैफ़े शुरू करना कॉफ़ी के बिजनेस का सबसे महंगा और काफ़ी मेहनत वाला बिजनेस होता है। इसमें आमतौर पर अपने कस्टमर को जल्दी, सुबह जल्दी या फिर दोपहर के भोजन और रात के खाने के बाद ही मेन्यू की पेशकश करते हैं। इसमें कॉफ़ी से बनने वाले खाद्य पदार्थ को बेचा जाता है, यानी कि कुकीज़, मशीन, कॉफ़ी केक, जो कि लोगों में काफ़ी पॉपुलर है, इन्हीं को बेचा जाता है। अगर आप इस प्रकार का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप सबसे पहले किसी मॉल, दुकान या फिर थिएटर के आसपास अपनी शॉप डालिए दोस्तों, कॉफ़ी शॉप में लोग हमेशा आराम और हैंग आउट करने के लिए आते हैं। अगर आप एक अच्छा कॉफ़ी हाउस खोलने की शुरुआत कर रहे हैं तो यह पूरे शहर या एक छोटे कस्बे के लिए बहुत ही ज़्यादा है। यह सबसे अलग प्रकार का बिजनेस होता है जिसमें आप खुद अपनी कॉफ़ी बनाकर बेचने के सिवाय लोगों को कॉफ़ी प्रोवाइड करवाते हैं। इसमें कॉफ़ी से जुड़े काफ़ी आइटम्स भी होते हैं। अगर सही मायने में देखा जाए तो ड्राइव थ्रू कॉफ़ी की दुकान काफ़ी अच्छा बिजनेस कर सकती है और आपके लिए फ़ायदेमंद भी हो सकती है। इसमें आप स्वतंत्र होकर अपनी पसंद से कॉफ़ी का कोई भी खाद्य या पेय पदार्थ बेच सकते हैं। इस प्रकार के बिजनेस आमतौर पर ऑफलाइन ही सबसे ज़्यादा किए जाते हैं और इन पर काफ़ी अच्छा मुनाफा भी मिलता है। इसको आप एक स्टार्टअप ही समझ लीजिए, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा फोकस ब्रूड कॉफ़ी और पैकेज पेस्ट्री पर होता है, जो कि लोगों की पहली पसंद भी होती है। दोस्तों, अब आपको मैं बताता हूं कि आप अपनी कॉफ़ी बिजनेस के लिए सही स्थान कैसे चुनेंगे। आप सर्वप्रथम एक ऐसी जगह का सिलेक्शन करें जहां पर लोग कुछ समय बैठकर आराम महसूस करें और अपने दोस्तों या फिर गर्लफ्रेंड के साथ आएँ तो कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। आजकल के युवाओं को इस प्रकार के कैफ़े बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, जहां का व्यू अच्छा हो और जहां की लोकेशन बढ़िया हो। उसके अलावा आपको यह भी जान लेना ज़रूरी होगा कि आप जिस स्थान पर अपनी कॉफ़ी शॉप खोलने जा रहे हो वहां पर कितने लोग रहते हैं, यानी कि जनसंख्या का आधार कितना है, यानी वहां पर जनसंख्या कितनी है। अपनी कॉफ़ी शॉप को लोगों के अनुसार अच्छी दृष्टता वाले स्थान पर ही लगाएं। किसी भी प्रकार की कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए आप सबसे पहले यही सुनिश्चित कर लें, आपने जहां पर अपनी कॉफ़ी शॉप डालनी है वहां पर भविष्य में आपको किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना ना करना पड़े। सबसे ज़रूरी और ख़ास बात होती है आप अपने कस्टमर को क्या प्रोवाइड करवाते हो, यानी कि अगर आपकी कॉफ़ी की शॉप है तो आप अपने कस्टमर को कितने प्रकार की कॉफ़ी और किस दाम पर उपलब्ध करवाते हैं। अगर आपके द्वारा दी जाने वाली कॉफ़ी की कीमत सामान्य तौर से अधिक है तो फिर आपको फ़ायदा होने की चांस बहुत ही कम हो सकते हैं। तो सबसे पहले जब भी आप अपनी कॉफ़ी शॉप को शुरू करें तो अच्छा सा मेन्यू तैयार करें। अपनी कॉफ़ी की कीमत भी इस हिसाब से तैयार करें कि, कि आपको आपका मुनाफा मिल जाए और कस्टमर भी संतुष्ट हो जाए। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी और समझ में आई हो ये वीडियो, तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और ऐसी बिजनेस से जुड़ी बहुत सारी वीडियोस पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।